तो इस प्रकार बच्चों हमने ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों के बारे में चर्चा की। ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए कुछ वैकल्पिक स्रोत भी हैं, जैसे कि सौर ऊर्जा यानी कि सोलर ENERGY. सौर ऊर्जा हमें सूरज से प्राप्त होती है। हम जानते हैं बच्चों, जो सूरज में रासायनिक ऊर्जा है उसके कारण यह ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा और ऊष्मीय ऊर्जा में कन्वर्ट हो रही है और इसी प्रकाश ऊर्जा और ऊष्मीय ऊर्जा का इस्तेमाल हम करते हैं। सूर्य से प्राप्त लाइट ऊर्जा का इस्तेमाल हम इस खूबसूरत दुनिया को देखने के लिए करते हैं, जबकि सूरज से प्राप्त ऊष्मीय ऊर्जा का इस्तेमाल हम विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करने के लिए भी करते हैं। वैसे सूरज से प्राप्त ऊष्मीय ऊर्जा का इस्तेमाल हीटिंग डिवाइसों में किया जाता है। यदि आप दो बर्तन लें, एक बर्तन में सफ़ेद रंग पोत दें और दूसरे बर्तन में काला रंग। इन दोनों बर्तनों में हम पानी रखकर सूरज के नीचे छोड़ देते हैं। कुछ देर बाद हम देखते हैं कि दोनों बर्तनों में रखा हुआ पानी गर्म हो जाता है, लेकिन दोनों के तापमान को हम नोट करें तो सफ़ेद बर्तन में रखा हुआ पानी कम गर्म होगा, जबकि काले बर्तन में रखा हुआ पानी अत्यधिक गर्म होगा। तो इस प्रकार हम यहाँ पर रंगों का इस्तेमाल कर भी, करके भी ऊष्मीय ऊर्जा की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। और इसी प्रकार ही हम एक उपकरण का निर्माण करते हैं जिसे हम कहते हैं सोलर कुकर। बच्चों, सोलर कुकर को आपने अपने स्कूलों में भी देखा होगा। स्कूल के लैब में भी इस प्रकार का सोलर कुकर आजकल दिया जाता है, क्योंकि आपके कोर्स में भी है सोलर कुकर से जुड़े हुए क्रियाकलाप। सोलर कुकर कुछ इस प्रकार दिखाई देता है। ये भी एक काले रंग का बक्सा होता है जिसके अंदर पूरा काला पोता हुआ होता है। जैसे कि अभी हमने जाना कि काला रंग ऊष्मा का सबसे अधिक अवशोषक है। इस सोलर कुकर के अंदर पात्र होते हैं, ये पात्र भी काले रंग से पुते हुए होते हैं और इसके ऊपर एक कांच की ढक्कन होती है। कांच की ढक्कन इसलिए बनाई जाती है बच्चों क्योंकि आ, कांच जो है वो कम ताप में ऊष्मा को अपने अंदर से पार कर देता है, लेकिन जैसे ही ताप बढ़ जाता है तो वो ऊष्मा को अपने आ, अंदर से पार नहीं होने देता। जैसे ही ताप बढ़ जाता है तो वो ऊष्मा को पार नहीं होने देता। तो इसी गुण का इस्तेमाल करने के लिए यहाँ पर कांच को लगाया जाता है। साथ में हम देखेंगे कि यहाँ पर एक आईना लगा होता है। ये आईना केवल प्रकाश सूरज की ऊर्जा को एकत्रित करने के लिए लगाया जाता है। अब ये सोलर कुकर काम कैसे करता है? जिस डायरेक्शन में भी सूरज की रोशनी आ रही है, हम उसके सामने इस सोलर कुकर के कांच को रख देते हैं और कांच को कुछ इस प्रकार फोकस करते हैं कि इसमें से आने टकराकर परावर्तित होने वाली प्रकाश की किरणें इस कुकर के अंदर या इस बॉक्स के अंदर रखे पात्र पर पड़े। जनरली इस कुकर में प्लेन दर्पण के जगह कॉन्केव मिरर लगाया जाता है, क्योंकि कॉन्केव मिरर प्रकाश की को एक जगह केंद्रित कर देता है। तो यहाँ पर हम इस प्रकार अरेंजमेंट करते हैं कि सारी प्रकाश ऊर्जा इस पात्र पर केंद्रित हो तो जितनी प्रकाश ऊर्जा उस पात्र पर केंद्रित होगी वहाँ का तापमान उतना ही बढ़ जाएगा। अब इस काले रंग के पुते हुए पात्र के अंदर हम कुकिंग मटेरियल रख लेते हैं, चाहे हमको दाल बनाना हो चाहे चावल बनाना हो, इसके अंदर हम रख देते हैं। या हमको पानी गर्म करना हो तो इस पात्र के अंदर रख देते हैं। अब प्रकाश जो है वो इस कांच से होता हुआ इस बॉक्स के अंदर चला जाता है। इस बॉक्स के अंदर जाने पर धीरे-धीरे इस बॉक्स का तापमान बढ़ने लगता है और यह जो कांच है ये प्रकाश को वापस नहीं आने देता, यानी कि यहाँ पर ये ऊष्मा को बनाए रखता है। और 2 से 3 घंटे में ही इस सोलर कुकर का तापमान 100 डिग्री सेल्सियस से भी अधिक बढ़ जाता है। 100 डिग्री सेल्सियस पे पानी उबलना शुरू हो जाता है, यानी कि इस पात्र में रखा हुआ जो भोज्य सामग्री है वो अब पकने लगेगा और इस प्रकार सोलर कुकर में भोजन का निर्माण होता है। बच्चों, सोलर कुकर टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। इसका संरचना भी आता है, ये किस प्रकार काम करता है ये भी पूछा जाता है, इसमें कौन-कौन सी चीज़ें लगी रहती हैं ये भी क्वेश्चन में पूछा जाता है। तो इस प्रकार हमने सोलर कुकर की कार्यविधि देखी, पर इसकी कुछ सीमाएं भी हैं, जिसे सोलर कुकर को हम केवल धूप में इस्तेमाल कर सकते हैं जब तेज धूप हो। साथ साथ जब इसको इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसके डायरेक्शन को भी बार-बार चेंज करना पड़ता है, क्योंकि हम देखें कि सूरज हमको गति करते हुए नजर आता है। एक्चुअली पृथ्वी घूमती है, लेकिन हम देखें तो दिन भर में सूरज एक स्थान से यानी एक क्षैतिज में उगते हुए दिखेगा, फिर हमारे सिर के ऊपर आता है और उसके बाद फिर डूबते हुए दिखता है। तो इस प्रकार हम देखें कि सूर्य गति करते हुए नजर आता है, तो हमें सोलर कुकर के डायरेक्शन को भी सेट करना पड़ता है। हमने एक डायरेक्शन में सोलर कुकर को रख दिया, सूरज कहीं और चला गया, तो उस कंडीशन में हम इसकी ऊर्जा का इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। साथ साथ हम देखें तो इसमें केवल बॉईल होने वाली चीज़ों को ही बनाया जा सकता है, हम इसमें फ्राई नहीं कर सकते। यदि आपको हलवा बनाना है या फिर भजिया बनाना है तो हम सोलर कुकर में नहीं बना सकते। केवल बॉईल करने वाली चीज़ें जैसे चावल या दाल या पानी गर्म करना हो या अंडे उबालना हो, तब भी हम सोलर कुकर का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही सोलर कुकर का इस्तेमाल बारिश के दिनों में नहीं किया जा सकता, क्योंकि इस समय बादल होते हैं, सूरज नहीं होता, तो सोलर कुकर हमारे लिए बेकार हो जाता है। सोलर कुकर का आकार बड़ा होने के कारण इसके रख रखाव में भी असुविधा होती है, स्पेशली बारिश के दिनों में जब सूरज नहीं होता और इसे लंबे समय के लिए हमें कहीं स्टोर करके रखना हो तो सबसे पहले इसे रखने के लिए जगह बनानी होती है। और सोलर कुकर में लगे होते हैं कांच और दर्पण।
कांच और दर्पण के टूटने का डर हमेशा बना रहता है, इसलिए सोलर कुकर का इस्तेमाल बड़ी सावधानी से करना पड़ता है। इतने सारे लिमिटेशंस होने के बावजूद भी सोलर कुकर का ये एडवांटेज है कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी कि भोजन पकाने के लिए हमें ईंधन में खर्च करने की आवश्यकता नहीं होती और ना ही बिजली के बिल की चिंता होती। सोलर कुकर पर इतनी चर्चा करने के बाद भी हम घूम फिर के बिजली के बिल पर आ गए, यानी कि कहीं ना कहीं हम विद्युत ऊर्जा की खपत को लेकर चिंतित हैं और इसीलिए एक ऐसी युक्ति का भी निर्माण किया गया जो तत्काल प्रक्रिया द्वारा डायरेक्ट सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर देती है और इस युक्ति को हम कहते हैं सोलर सेल। बच्चों, सोलर सेल को सिलिकॉन से बनाया जाता है और यह सिलिकॉन प्रकृति में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, पर जिस विशिष्ट श्रेणी के सिलिकॉन का इस्तेमाल सोलर सेल बनाने के लिए किया जाता है उसकी उपलब्धता थोड़ी सीमित है। बच्चों, ये सोलर सेल सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर रहा है। और बच्चों, विद्युत ऊर्जा कैसे उत्पन्न की जाती है? विभव के अंतर के कारण। तो यूँ कह सकते हैं कि सोलर सेल विभव अंतर उत्पन्न करता है। यदि सोलर सेल को धूप में रखा जाए तो यह 0.5 वोल्ट से 1 वोल्ट तक का विभव अंतर उत्पन्न कर सकता है। बच्चों, हमने देखा है कि हम विद्युत धारा को प्रवाहित करने के लिए किसी विद्युत स्रोत का इस्तेमाल करते हैं और इस विद्युत स्रोत को हम बैटरी या सेल के नाम से जानते हैं। बच्चों, जो सबसे कम वोल्ट का सेल आप लेने जाते हैं मार्केट में किसी टॉर्च में या रिमोट में डालने के लिए, वो 1.5 वोल्ट का होता है और इस 1.5 वोल्ट के दो बैटरी का इस्तेमाल करते हैं तब हम किसी रिमोट का उपयोग कर पाते हैं या छोटे से टॉर्च के बल्ब को जला पाते हैं। अब आप सोचिए कि ये सोलर सेल 0.5 वोल्ट से 1 वोल्ट तक का ही विभव अंतर उत्पन्न कर रहा है और इसकी सहायता से केवल 0.7 वॉट विद्युत शक्ति ही उत्पन्न की जा सकती है। इसका मतलब इससे प्राप्त होने वाली विद्युत धारा का मान बहुत ही कम होगा, जिसके कारण इसको यदि हम उपयोग में लाएंगे तो हमको बहुत सारे सेलों की आवश्यकता होगी। इसलिए जब सोलर सेल का इस्तेमाल किया जाता है किसी कैलकुलेटर वगैरह में तो हम दो चार सेलों का इस्तेमाल करते हैं। एक्चुअली जब बड़े पैमाने पे हमको सोलर सेल को इस्तेमाल करना है तो बहुत सारे सोलर सेल को संयोजित करके हम एक सोलर पैनल बना लेते हैं। पर जब सोलर पैनल को बनाया जाता है तो सोलर सेलों को संयोजित करने के लिए इसमें चांदी का इस्तेमाल किया जाता है और चांदी का इस्तेमाल करने की वजह से सोलर पैनल की लागत बढ़ जाती है और ये खर्चीला हो जाता है।
इसलिए सोलर पैनल का इस्तेमाल जनरली घरेलू पर्पज से नहीं किया जाता, क्योंकि इसकी लागत अधिक है और दक्षता कम है। तो इस सोलर पैनल का इस्तेमाल वैज्ञानिक और प्रौद्योगिकी में किया जाता है। इस सोलर पैनल के बहुत सारे एडवांटेज हैं। ग्रामीण क्षेत्र, सुदूर अंचल या पहाड़ी क्षेत्र जहाँ पर जाना भी दुर्लभ होता है, ऐसे जगह पर हम इलेक्ट्रिकल टावर लगाने की भी नहीं सोच सकते, क्योंकि इलेक्ट्रिकल टावर लगाने के लिए हमें केबल बिछाना पड़ता है और केबल बिछाने की हम सोच भी नहीं पाते। तो ऐसे स्थानों पर विद्युत ऊर्जा पहुँचाने के लिए सोलर पैनल का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि इन क्षेत्रों पर सौर ऊर्जा उपलब्ध होती है। जब सूरज सिर के ऊपर होता है तो हम देखते हैं कि सभी क्षेत्रों पर ये सूरज की किरणें डायरेक्ट सीधी पड़ती है और वहाँ पर इन सोलर पैनल का इस्तेमाल सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करने के लिए किया जाता है। रेडियो संचार, बेतार संचार, टीवी रिले स्टेशन यदि कहीं अंदर पर हमको इस्टेब्लिश करने हैं, बहुत इंटीरियर एरिया पर हम लोग को इस्टेब्लिश करना है, उस कंडीशन में जहाँ पर वायर्स नहीं पहुँच पाएँगे तो हम सोलर पैनल का इस्तेमाल करते हैं और आसानी से इन स्टेशंस को रन कर सकते हैं। उपग्रहों में भी विद्युत ऊर्जा प्राप्त करने के लिए सोलर पैनल का इस्तेमाल किया जाता है। मार्स ऑर्बिटर्स, उसमें भी सारे सोलर पैनल्स ही लगे हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि स्पेसशिप को चलाना है तो विद्युत ऊर्जा की आवश्यकता होगी। एक बार हमने कोई विद्युत स्रोत उसमें लगा दिया तो उसमें एक सीमित मात्रा में ही विद्युत ऊर्जा प्राप्त की जा सकती है। इन बैटरियों को रिचार्ज नहीं किया जा सकता, तो इनको रिचार्ज करने के लिए हम सौर ऊर्जा का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि यदि ये किसी ग्रह के चक्कर लगा रहे हैं, मतलब ये सूरज के संपर्क में रहेंगे और उनसे प्राप्त सौर ऊर्जा के कारण ये सोलर पैनल्स बैटरियों में विद्युत ऊर्जा को उत्पन्न करेंगे और बैटरियों को चार्ज करेंगे, जिससे कि स्पेसशिप कंटिन्यूअसली काम कर सकता है। सोलर पैनल का इस्तेमाल स्ट्रीट लाइट और ट्रैफिक सिग्नल में भी किया जाता है। स्ट्रीट लाइट और ट्रैफिक सिग्नल ये दोनों विद्युत ऊर्जा से काम करते हैं। विद्युत ऊर्जा सप्लाई करना खर्चीला होता है, क्योंकि जितनी ज़्यादा स्ट्रीट लाइट्स होंगे उतनी ज़्यादा खर्चा बढ़ जाएगा, इसलिए यहाँ पर सोलर पैनल का इस्तेमाल किया जाता है। बच्चों, आपने इस प्रकार का स्ट्रीट लाइट देखा होगा। इस स्ट्रीट लाइट के ऊपर एक सोलर पैनल लगा हुआ होता है और यह सोलर पैनल ही सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। अब आप सोच रहे होंगे कि सोलर सेल से सौर ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होना तात्कालिक प्रक्रिया है, यानी कि डायरेक्ट सूर्य ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट होती है। इसका मतलब ये स्ट्रीट लाइट भी तब तक ही काम करना चाहिए जब तक कि सौर ऊर्जा है। जब सौर ऊर्जा नहीं होगी तो स्ट्रीट लाइट को काम नहीं करना चाहिए। पर जब सूरज होगा तो क्या हमको इस स्ट्रीट लाइट की आवश्यकता होगी? सूरज के कारण तो ऑलरेडी पूरे जगह पे उजाला है, फिर स्ट्रीट लाइट के रोशनी की हमें कोई आवश्यकता नहीं होगी। तो यहाँ पे सोलर पैनल को लगाने का क्या मतलब?
एक्चुअली दिन के समय तो ये सोलर पैनल इस स्ट्रीट लाइट को विद्युत ऊर्जा देता है, पर रात के समय कैसे काम करता है? क्योंकि रात के समय ही हमको विद्युत ऊर्जा की आवश्यकता है इस स्ट्रीट लाइट को जलाने के लिए। तो स्ट्रीट लाइट में आप नीचे देखेंगे बच्चों, एक बॉक्स जैसा होता है और इस बॉक्स में एक बैटरी लगी होती है और यह बैटरी दिन के समय जब ये सोलर पैनल सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है तो ये बैटरी उस विद्युत ऊर्जा से चार्ज हो जाती है और रात के समय यही चार्ज बैटरी इस स्ट्रीट लाइट को विद्युत ऊर्जा प्रदान करता है और इसी के कारण ये स्ट्रीट लाइट काम कर पाता है। ऐसे ही सभी जगह होता है बच्चों, जहाँ पर भी सोलर पैनल लगा हुआ होता है तो दिन में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, दिन में सूरज की रोशनी से ये सोलर पैनल उसे विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करेगा, यानी कि दिन में तो हमें आराम से विद्युत ऊर्जा प्राप्त हो जाएगी। लेकिन जब हम रात की बात करेंगे जहाँ पर हमें लाइट्स की ज़रूरत है, उस समय सूरज नहीं होगा तो हम लाइट भी प्राप्त नहीं कर पाएंगे। इसलिए जहाँ पर भी सोलर पैनल लगा हुआ होता है वहाँ पर आ, साथ में एक चार्जेबल बैटरी भी होती है। हमने देखा होगा बच्चों, जब बड़े पैमाने पे सोलर पैनल का इस्तेमाल किया जाता है तो एक कंट्रोल रूम बनाया जाता है। उस कंट्रोल रूम में एक बड़ी बैटरी रहती है जो कि चार्जेबल होती है और दिन के समय जब सोलर पैनल सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर रहा होता है तो ये बैटरी उस विद्युत ऊर्जा से चार्ज हो जाती है और उसके बाद ये दिन में भी काम करता है और जब रात में सूरज नहीं होता है तो ये चार्ज बैटरी की सहायता से विद्युत ऊर्जा प्राप्त कर ली जाती है और सारे उपकरण यहाँ से काम करते हैं। तो इस प्रकार हम रात में भी सौर ऊर्जा का लाभ ले सकते हैं। हमारे छत्तीसगढ़ राज्य में बच्चों, आपने बहुत सारे छात्रावास में इस प्रकार का सोलर पैनल लगा हुआ देखा होगा, कहीं स्कूलों में भी देखा होगा और ग्रामीण क्षेत्र में इस प्रकार का सोलर पैनल खेतों में ट्यूबवेल को चलाने के काम आता है। एक्चुअली ट्यूबवेल या पंप ये विद्युत से चलता है, जिससे बिजली का बिल भी अधिक आता है और कहीं-कहीं पे तो ऐसा होता है कि उन जगहों तक हम बिजली पहुंचा भी नहीं सकते, तो ऐसे जगहों पर खेतों में आप देखोगे इस प्रकार का सोलर पैनल देखने को मिलता है। या फिर आपने किसी गली मोहल्ले या चौराहे में इस प्रकार सुजला योजना भी देखी होगी। सुजला योजना में हम देखेंगे कि ज़मीन से पानी को निकाला जाता है और ऊपर टंकी में पहुंचाया जाता है और यह पानी को हम अलग-अलग घरों में सप्लाई करते हैं। एक्चुअली ज़मीन से पानी को निकालने के लिए हम हैंडपंप का इस्तेमाल करते हैं या फिर हम मोटर का इस्तेमाल करते हैं। तो इस सुजला योजना के अंदर मोटर को चलाने के लिए हम विद्युत ऊर्जा का इस्तेमाल करते हैं और यह ऊर्जा इस सोलर पैनल से ही प्राप्त होती है। अब देखेंगे बच्चों, इस टंकी के ऊपर इस प्रकार का पैनल लगा होता है।
और छत्तीसगढ़ राज्य में जगह-जगह पर इस तरह के सोलर पैनल्स हमें ऊर्जा के विशेष विभाग, जिसे हम क्रेडा के नाम से जानते हैं, इसके द्वारा इम्प्लीमेंट किए गए हैं। क्रेडा यानी कि C R E D A, ये फुल फॉर्म है Chhattisgarh state renewable energy development agency, जिसको हम हिंदी में कहते हैं छत्तीसगढ़ राज्य अक्षय ऊर्जा विकास प्राधिकरण। ये ऊर्जा विभाग का एक उपक्रम है और नाम से समझ में आ रहा है अक्षय ऊर्जा यानी कि रिन्यूएबल ENERGY. तो इस विभाग द्वारा रिन्यूएबल ENERGY के उपयोग पर फोकस किया जाता है। इस विभाग का मुख्य उद्देश्य है ऊर्जा संरक्षण करना, और ऊर्जा संरक्षण करने का अर्थ है यहाँ पर ऊर्जा के स्रोत का उचित उपयोग करना। यदि हम ऊर्जा के स्रोत का उचित उपयोग कर रहे हैं मतलब हम ऊर्जा की बचत कर रहे हैं। परंपरागत ऊर्जा की खपत को कम करना, और परंपरागत ऊर्जा की खपत कम करना ये तभी संभव हो पाएगा जब हम ऊर्जा के गैर परंपरागत तरीकों पर निर्भर हो जाएँगे। तो क्रेडा का मुख्य उद्देश्य है कि ऊर्जा के गैर परंपरागत तरीकों पर निर्भरता को बढ़ाना। गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत पर्यावरण हितैषी होते हैं और इसीलिए, अ, क्रेडा का उद्देश्य है कि अधिक से अधिक सौर ऊर्जा, बायोमास ऊर्जा, वायु ऊर्जा के उपयोग के लिए सबको प्रेरित करना। इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए यानी कि लोगों को ऊर्जा के परंपरागत और गैर परंपरागत स्रोतों से अवगत करवाने के लिए ऊर्जा विभाग के उपक्रम क्रेडा द्वारा छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में वीआईपी रोड में छत्तीसगढ़ ऊर्जा शिक्षा पार्क का निर्माण किया गया। छत्तीसगढ़ ENERGY एजुकेशनल पार्क का उद्घाटन हमारे देश के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी द्वारा किया गया था। इस पार्क में ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों पर आधारित कई वर्किंग मॉडल हैं। यहाँ पर हम देखेंगे तो, अ, वायु ऊर्जा, सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा पर आधारित बहुत सारे वर्किंग मॉडल देखने को मिलते हैं। सौर ऊर्जा पर आधारित ऐसे वर्किंग मॉडल हैं जहाँ पर आप खेलते-खेलते यानी कि मनोरंजन करते-करते सीख सकते हैं। पार्क का मतलब क्या होता है? जहाँ पर हम आनंद लेने जाते हैं, मनोरंजन करने जाते हैं। पर यह शिक्षा पार्क है, मतलब ऐसा पार्क है जहाँ पर आप मनोरंजन करते-करते कुछ सीख सकते हैं और यह शिक्षा ऊर्जा पर आधारित है। हम यहाँ पर ऊर्जा के परंपरागत और गैर परंपरागत तरीकों से, स्रोतों से अवगत होते हैं। यहाँ पर सौर ऊर्जा पर आधारित सोलर बोट है, सोलर हट है, सोलर कार है।
जिनके द्वारा आप अपना मनोरंजन कर सकते हैं। इस पार्क में साइंस क्विज बोर्ड भी है और यह क्विज बोर्ड विद्युत ऊर्जा के द्वारा चलता है और यह विद्युत ऊर्जा सौर ऊर्जा से ही प्राप्त होती है। इस पार्क में बायोगैस प्लांट का भी प्रदर्शन किया गया है। मतलब एक छोटे पैमाने पर यह बताया गया है कि बायोगैस प्लांट किस प्रकार बनाया जाता है, उसे किस प्रकार उपयोग में लाया जाता है। तो क्रेडा द्वारा बनाया गया यह ऊर्जा पार्क विज्ञान और मनोरंजन दोनों ही दृष्टि से बहुत ही अच्छा है। तो बच्चों, जब भी आपको मौका मिले तो आप अपने साथियों के साथ जाइए, इस पार्क में रखे वर्किंग मॉडल्स को देखिए और इस वर्किंग मॉडल्स को देखने के बाद आप उन पर अपने साथियों के साथ ज़रूर चर्चा करें कि ये ऊर्जा के कौन से स्रोत पर आधारित है, इनमें किस प्रकार सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट किया जा रहा है या फिर पवन ऊर्जा से किस प्रकार विद्युत ऊर्जा प्राप्त की जा रही है। और इस मॉडल को देखने के बाद आप भी इनका सूक्ष्म रूप अपने हाथों से बनाने की भी कोशिश करिए, क्योंकि जनरली हम देखते हैं कि विज्ञान प्रदर्शनी में हमको इस प्रकार के मॉडल्स तैयार करने को बोले जाते हैं। उस प्रकार उस समय हम ये सोच नहीं पाते कि इन मॉडल्स को किस तरह तैयार किया जाना चाहिए। तो यदि आप ऊर्जा पार्क को एक बार विजिट करके आएंगे तो ज़रूर आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि हमको अपने स्कूल में आयोजित विज्ञान प्रदर्शनी के लिए किस प्रकार के मॉडल्स तैयार किए जाने चाहिए। अब हम ऊर्जा के अगले वैकल्पिक स्रोत की बात करते हैं जो समुद्र से प्राप्त की जाती है। समुद्र से प्राप्त की जाने वाली ऊर्जा को हम तीन भागों में बांटते हैं: ज्वारीय ऊर्जा यानी कि टाइडल ENERGY, तरंग ऊर्जा यानी कि वेव ENERGY, महासागरीय तापीय ऊर्जा यानी कि ओशियन थर्मल ENERGY. सबसे पहले हम चर्चा करते हैं ज्वारीय ऊर्जा के ऊपर। बच्चों, हम जानते हैं कि चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है। चंद्रमा और पृथ्वी इन दोनों का अपना अपना द्रव्यमान है और चंद्रमा के द्रव्यमान के कारण ही चंद्रमा में भी गुरुत्वाकर्षण है और इसीलिए जब चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाते हुए पृथ्वी के पास आ जाता है तो ये समुद्र के जल स्तर को प्रभावित करता है और इसी के कारण जल का स्तर कभी बढ़ता है कभी घटता है और इसी के कारण उत्पन्न होते हैं ज्वार भाटा और इसकी ऊर्जा को हम कहते हैं ज्वारीय ऊर्जा। और इसे प्राप्त करने के लिए एक संकीर्ण क्षेत्र में बांध बना लिया जाता है और इस बांध की सहायता से इस ENERGY का उपयोग टरबाइन को घुमाने में किया जाता है। टरबाइन को घुमाकर फिर विद्युत ऊर्जा प्राप्त की जा सकती है। अगले प्रकार की ऊर्जा है तरंग ऊर्जा।
हम जानते हैं बच्चों, समुद्र के तट पर विशाल तरंगें आती हैं। इन तरंगों में ऊर्जा होती है और इन तरंगों का इस्तेमाल भी टरबाइन को घुमाने के लिए किया जाता है और टरबाइन को घुमाकर ही विद्युत ऊर्जा उत्पन्न की जाती है। नेक्स्ट है ओशिन थर्मल ENERGY यानी कि महासागरीय तापीय ऊर्जा। हम जानते हैं बच्चों, समुद्र खुले आसमान के नीचे है और जब सूरज आसमान में होता है तो समुद्र का पानी गर्म हो जाता है। यदि हम समुद्र के ऊपरी सतह को देखें यानी कि जल के ऊपरी भाग को देखें तो वहाँ का तापमान अधिक होता है, जबकि हम समुद्र की गहराई में जाएं तो वहाँ जल का तापमान अधिक नहीं हो पाता, या यूँ कहें कि वो, अ, स-, न, ऊपरी स्तर की तुलना में ठंडा ही रहता है। और इस टेम्परेचर डिफरेंस के कारण जो ऊर्जा उत्पन्न होती है उसे हम महासागरीय तापीय ऊर्जा कहते हैं। इस महासागरीय तापीय ऊर्जा को भी इस्तेमाल किया जाता है विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए। महासागरीय तापीय ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए हम विद्युत संयंत्र लगाते हैं और इस विद्युत संयंत्र को OTEC के नाम से जानते हैं। OTEC का फुल फॉर्म है ocean thermal energy conversion plant. और इसी विद्युत संयंत्र के जरिए महासागरों की तापीय ऊर्जा को प्राप्त किया जाता है और यह ऊर्जा टरबाइन को घुमाने के लिए इस्तेमाल होती है, जिसकी सहायता से विद्युत ENERGY उत्पन्न होती है। अब हम अगले प्रकार के वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत के बारे में चर्चा करते हैं। यह है भूतापीय ऊर्जा यानी कि जियोथर्मल ENERGY। यह ऐसी ऊर्जा है जो कि भूमि से प्राप्त की जाती है, यानी कि पृथ्वी के भूपर्पटी से प्राप्त की जाती है। यदि हम पृथ्वी की संरचना देखें तो अंदर में जैसे जैसे हम पृथ्वी के केंद्र की ओर जाते जाएँगे तो हम देखेंगे कि यहाँ पर पदार्थ मॉल्टन अवस्था में, यानी कि पिघली हुई अवस्था में है, क्योंकि पृथ्वी के केंद्र में ताप बहुत ही अधिक है और इसलिए यहाँ पर पदार्थ पिघली हुई अवस्था में पाए जाते हैं। इन पिघली हुए पदार्थ की अवस्थाओं में हमेशा हड़कंप मचा रहता है, ये हमेशा गतिशील रहते हैं और इसीलिए ये पिघली चट्टानों को ऊपर की ओर धकेल देते हैं। और जब ये चट्टानें एक जगह इकट्ठा हो जाती है तो एक ऐसा क्षेत्र हो जाता है जो कि गर्म होता है। इस गर्म चट्टान के क्षेत्र को हम तप्त स्थल कहते हैं और इसका तापमान बहुत अधिक होता है। और जब भूमिगत जल इन तप्त स्थल में इन पिग-, गर्म चट्टानों के संपर्क में आता है तो वो भी गर्म हो जाता है। कभी-कभी तो इन गर्म जल के निकासी के लिए कोई मार्ग मिल जाता है और ये पृथ्वी की सतह पर ऊपर आते हैं और इसे हमने कई जगहों पर अनुभव भी किया है। और हम सोचते हैं कि पृथ्वी की सतह पर ये गर्म जल कहाँ से प्राप्त हो रहा है। कभी-कभी इस गर्म जल की निकासी के लिए पृथ्वी की सतह पर एक मार्ग बन जाता है। इस मार्ग को हम गर्म चश्मा या फिर उष्ण गर्म स्रोत के नाम से जानते हैं।
और कभी तो यह पानी गर्म होकर भाप बन जाता है और इसे निकासी के लिए मार्ग नहीं मिल पाता। यह भाप चट्टानों के बीच में फंस जाती है। तब इस गर्म भाप को पाइप के जरिए बाहर निकाला जाता है और पाइप के जरिए बाहर निकालकर इस गर्म भाप को टरबाइन पर डाला जाता है और इसकी सहायता से टरबाइन को घुमाया जाता है। बच्चों, टरबाइन जब घूमता है तो उसके घूमने के कारण ही विद्युत ऊर्जा उत्पन्न होती है। पर इस टरबाइन को घुमाने के कई तरीके हैं। कभी हम तेज हवा से इस टरबाइन को घुमाते हैं, कभी हम तेज पानी की धार से इस टरबाइन को घुमाते हैं, या फिर इस टरबाइन को घुमाने के लिए गर्म भाप का भी इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि गर्म भाप में काइनेटिक ENERGY होती है और इसके कारण ये टरबाइन घूमता है। तो यहाँ पर इस गर्म भाप को पाइप की सहायता से इस टरबाइन पर डाला जाता है और टरबाइन को घुमाया जाता है, जिसकी सहायता से विद्युत ऊर्जा उत्पन्न की जाती है। और यह विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने का बहुत ही सस्ता माध्यम है। और इस तरह से हम देखें कि इस भाप को प्राप्त करने के लिए कोई बहुत बड़े प्लांट या विद्युत संयंत्र लगाने की आवश्यकता नहीं होती। तो यूँ कह सकते हैं कि कम लागत में ही विद्युत ऊर्जा को प्राप्त किया जा सकता है। पर ऐसे गर्म भाप वाले क्षेत्र भौगोलिक दृष्टि से बहुत कमी जगह पर उपलब्ध हैं, जैसे कि न्यूजीलैंड और संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में इस प्रकार के गर्म भाप से विद्युत ऊर्जा को उत्पन्न किया जाता है। अब हम अगले वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत के बारे में चर्चा करते हैं, जिसे हम नाभिकीय ऊर्जा के नाम से जानते हैं। बच्चों, हम जानते हैं कि प्रत्येक परमाणु के अंदर एक नाभिक होता है। हर परमाणु के अंदर तीन प्रकार के पार्टिकल्स होते हैं। एक प्रोटॉन, जिसमें कि धनात्मक आवेश होता है, दूसरा इलेक्ट्रॉन, जिसमें कि ऋणात्मक आवेश होता है, तीसरा न्यूट्रॉन, जो कि अनावेशित होता है। ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन किसी भी परमाणु के अंदर उसके नाभिक के अंदर पाए जाते हैं, जबकि इलेक्ट्रॉन परमाणु के अंदर नाभिक के बाहर चक्कर लगाते होते हैं एक निश्चित कक्षा में। और जो नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, इन्हीं के कारण इस नाभिक में ऊर्जा होती है और इसी ऊर्जा को हम नाभिकीय ऊर्जा के नाम से जानते हैं। नाभिकीय ऊर्जा को प्राप्त करने के दो तरीके हैं, एक नाभिकीय संलयन यानी कि न्यूक्लियर फ्यूजन और दूसरा नाभिकीय विखंडन यानी कि न्यूक्लियर फिजन। हम सबसे पहले बात करते हैं नाभिकीय विखंडन की यानी कि न्यूक्लियर फिजन की। नाम से ही समझ में आ रहा है विखंडन यानी कि खंडों में बंटना।
इस प्रक्रिया में एक भारी परमाणु, यानी कि ऐसा परमाणु जिसका द्रव्यमान अधिक है, ये हल्के परमाणुओं में विखंडित हो जाता है, टूट जाता है और इस प्रक्रिया में बहुत सारी ऊर्जा उत्पन्न होती है और इसी ऊर्जा का इस्तेमाल विद्युत उत्पन्न करने के लिए भी किया जाता है। न्यूक्लियर फिजन की प्रक्रिया में भारी परमाणु के उदाहरण में हम यूरेनियम, प्लूटोनियम और थोरियम जैसे परमाणुओं को ले सकते हैं जिनका द्रव्यमान बहुत अधिक होता है और इनसे प्राप्त ऊर्जा की मात्रा भी बहुत अधिक होती है। यदि उदाहरण के लिए मैं यूरेनियम के विखंडन की बात करूं तो इससे प्राप्त ऊर्जा कोयले के कार्बन परमाणु के दहन से प्राप्त ऊर्जा का एक करोड़ गुना होती है, यानी कि ढेर सारी ऊर्जा प्राप्त होती है। और इस ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए न्यूक्लियर पावर प्लांट लगाया जाता है और जो ऊर्जा इस न्यूक्लियर पावर प्लांट से प्राप्त होती है इस नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया में उसकी सहायता से टरबाइन को घुमाया जाता है और टरबाइन को घुमाने पर विद्युत ऊर्जा उत्पन्न होती है। इस प्रकार नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया से विद्युत ऊर्जा को प्राप्त किया जा सकता है। नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया एक श्रृंखला अभिक्रिया है, यानी कि एक चेन रिएक्शन है। बच्चों, हम जानते हैं चेन का निर्माण कैसे होता है। एक एक कड़ी जुड़ती जाती है और एक श्रृंखला बन जाती है, एक चेन का निर्माण होता है। वैसे ही इस नाभिकीय विखंडन की भी क्रिया हम देखें तो ये लगातार आगे की ओर बढ़ती जाती है, एक एक कड़ी जुड़ते जाती है और एक श्रृंखला का निर्माण हो जाता है। नाभिकीय विखंडन में श्रृंखला अभिक्रिया को समझने के लिए हम यूरेनियम पदार्थ का इस्तेमाल करते हैं। बच्चों, यूरेनियम के कई आइसोटोप्स हैं। हमने यहाँ पर यूरेनियम 235 का इस्तेमाल किया है, जिसका एटॉमिक नंबर होता है 92। यह बहुत ही बड़ा परमाणु है और इसीलिए ये अनस्टेबल होता है। जब इसमें स्लो मूविंग न्यूट्रॉन से बमबारी करवाई जाती है तो यह दो हल्के परमाणुओं में टूट जाता है। ये दो हल्के परमाणु हैं बेरियम और क्रिप्टॉन। साथ-साथ इसमें तीन न्यूट्रॉन और उत्पन्न होते हैं और इसके साथ उत्पन्न होती है ढेर सारी ऊर्जा। इस अभिक्रिया को हम इस रिएक्शन द्वारा समझ सकते हैं। ये चेन अभिक्रिया बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी। बच्चों, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है और जब आपको क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिले तो आप इस अभिक्रिया को इस रिएक्शन के द्वारा ज़रूर दर्शाएं। यहाँ हम ले रहे हैं यूरेनियम 235 जिसका एटॉमिक नंबर है 92 और इसमें एक स्लो मूविंग न्यूट्रॉन से बम्बार्डमेंट कराया जा रहा है। यह नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया होगी और ये बेरियम और क्रिप्टॉन में टूट जाएगा। बेरियम जिसका एटॉमिक नंबर है 56, 139 लिखेंगे और क्रिप्टॉन यानी कि 36, 94 और यहाँ पर हमें प्राप्त होगा तीन न्यूट्रॉन, तो हम लिखेंगे एन जीरो थ्री वन और साथ में उत्पन्न होगी ढेर सारी ऊर्जा। बच्चों, इस अभिक्रिया में ये तीन न्यूट्रॉन और उत्पन्न हो रहे हैं, मतलब एक बार नाभिकीय विखंडन हुआ जिसमें कि हमने एक स्लो मूविंग न्यूट्रॉन लिया था और उसके बाद तीन न्यूट्रॉन और उत्पन्न हुए। यहाँ पर यूरेनियम 235 के ऐसे और भी परमाणु मौजूद होंगे जिससे ये उत्पन्न तीन न्यूट्रॉन आगे भी अभिक्रिया कर सकते हैं और इसी प्रकार ये चेन रिएक्शन आगे की ओर बढ़ता है। जब हमने एक न्यूट्रॉन लिया था हमें तीन न्यूट्रॉन मिले, ये तीन न्यूट्रॉन आगे चलकर फिर तीन परमाणुओं से बमबारी करेंगे और इस प्रक्रिया में फिर से दो हल्के परमाणु यानी बेरियम और क्रिप्टन का निर्माण होगा, साथ-साथ फिर तीन न्यूट्रॉन और उत्पन्न होंगे। यानी कि अगले स्टेप में हम देखें तो ये तीन न्यूट्रॉन आगे चलकर न्यू-, नौ न्यूट्रॉनों का उत्पन्न करेंगे और इस प्रक्रिया में और ढेर सारी ऊर्जा उत्पन्न होगी। फिर ये जो नौ न्यूट्रॉन हमें प्राप्त हुए ये इस रिएक्शन को आगे बढ़ाएँगे और इस प्रकार ये श्रृंखला आगे बढ़ते जाएगी। इस अभिक्रिया को हम दो भाग में बांट सकते हैं, नियंत्रित अभिक्रिया और दूसरा अनियंत्रित अभिक्रिया। अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया यानी कि अनकंट्रोल्ड चेन रिएक्शन, जैसे कि नाम से ही समझ में आ रहा है, जिसको कंट्रोल ना किया जा सके। जैसे कि हमने देखा कि एक स्लो मूविंग न्यूट्रॉन तीन न्यूट्रॉनों को उत्पन्न कर सक रहा है, फिर तीन न्यूट्रॉन नौ न्यूट्रॉनों को उत्पन्न कर सक रहे हैं और उसके बाद ये नौ न्यूट्रॉन आगे फिर से यूरेनियम परमाणु से रिएक्ट करेंगे और फिर आगे और न्यूट्रॉनों की उत्पत्ति होगी जो कि आगे अभिक्रिया करने में समर्थ है। तो इस प्रकार हम देखें कि हर प्रक्रिया में ढेर सारी ऊर्जा उत्पन्न हो रही है और पूरी प्रक्रिया की बात करें तो प्रचुर मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होगी और यह ऊर्जा एक विस्फोट का रूप ले लेगी और इसीलिए इस श्रृंखला अभिक्रिया को हम अनकंट्रोल्ड श्रृंखला अभिक्रिया कहते हैं, जिसमें कि न्यूट्रॉनों की उत्पत्ति पे कोई कंट्रोल नहीं है और ना ही इस रिएक्शन पे कोई कंट्रोल है। और इसीलिए इस अनियंत्रित चेन रिएक्शन का इस्तेमाल परमाणु बम बनाने के लिए किया जाता है। यदि हम न्यूट्रॉनों को कंट्रोल कर लें, उस कंडीशन में इस चेन रिएक्शन को भी कंट्रोल किया जा सकता है। इन न्यूट्रॉनों को कृत्रिम उपायों द्वारा कंट्रोल किया जाता है। न्यूक्लियर रिएक्टर में जहां पर ये रिएक्शन करवाया जाता है वहां पर हम इन न्यूट्रॉनों को कंट्रोल कर सकते हैं। बच्चों, आगे चलकर आपके कोर्स में न्यूक्लियर रिएक्टर के बारे में भी दिया गया है और जब आप इस न्यूक्लियर रिएक्टर के बारे में स्टडी करेंगे तो आप जानेंगे कि किस प्रकार इन न्यूट्रॉनों को कंट्रोल किया जा सकता है।
और यहाँ पर जैसे कि एक बार एक न्यूट्रॉन किसी यूरेनियम से बम्बार्टमेंट कर रहा था तो उससे तीन न्यूट्रॉन उत्पन्न हो रहे थे, तो यहाँ पर दो न्यूट्रॉनों को रोक लिया जाता है, केवल एक ही इलेक्ट्रॉन आगे की अभिक्रिया के लिए भेजा जाता है। तो इस प्रकार ये जो चेन रिएक्शन होगा ये नियंत्रित होगा और ये एक विस्फोट का रूप नहीं लेगा। इससे उत्पन्न होने वाली ऊर्जा भी सीमित रहेगी, यानी कि इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। और इसी ऊर्जा की सहायता से टरबाइन को घुमाया जाता है और टरबाइन को घुमाकर विद्युत ऊर्जा उत्पन्न की जाती है। बच्चों, हमने देखा कि नाभिकीय विखंडन की इस प्रक्रिया में अल्प मात्रा का यूरेनियम 235 इस्तेमाल करके ढेरों ऊर्जा उत्पन्न की जाती है। साथ ही हमने देखा कि इस प्रक्रिया में ऑक्सीजन की भी आवश्यकता नहीं होती। क्योंकि यूरेनियम 235 एक रेडियो एक्टिव पदार्थ है, मतलब इसमें से हमेशा रेडिएशंस उत्पन्न होते रहते हैं और ये रेडिएशंस हमारे लिए हानिकारक होते हैं। जब न्यूक्लियर रिएक्टर में यूरेनियम 235 का इस्तेमाल किया जाता है तो इसमें से रेडिएशंस लीकेज होने का खतरा हमेशा बना रहता है। इसलिए जो लोग न्यूक्लियर पावर प्लांट में काम करते हैं वो स्पेशल प्रकार का सूट धारण करते हैं। ये स्पेशल प्रकार का सूट इन्हें इस न्यूक्लियर रेडिएशन से बचाता है। बच्चों, नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने का दूसरा तरीका है नाभिकीय संलयन। जैसे कि नाम से समझ में आ रहा है, न्यूक्लियर फ्यूजन यानी कि मिलना। यहाँ पर दो हल्के परमाणु मिलकर एक बड़े भारी परमाणु का निर्माण करते हैं और इस प्रक्रिया में भी ढेर सारी ऊर्जा उत्पन्न होती है। बच्चों, सूरज और तारों से प्राप्त होने वाली ऊर्जा का भी स्रोत नाभिकीय संलयन है। वैसे तारों से तो हम ऊर्जा प्राप्त नहीं कर पाते क्योंकि तारों, तारे हमसे बहुत दूर में हैं, जबकि हम सूरज की ऊर्जा को अनुभव करते हैं, उसकी गर्मी, उसके प्रकाश का हम अनुभव करते हैं। ये ऊर्जा हमें कहाँ से प्राप्त होती है? सूरज के अंदर न्यूक्लियर फ्यूजन की ही प्रक्रिया है और यहाँ पर दो हल्के हाइड्रोजन के परमाणु मिलके एक भारी परमाणु हीलियम का निर्माण करते हैं और इस प्रक्रिया में ढेर सारी ऊर्जा उत्पन्न होती है। बच्चों, न्यूक्लियर फ्यूजन का भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है और जब यह क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है तो हम इसे इस रिएक्शन के द्वारा दर्शाते हैं। यहाँ पर दो हल्के हाइड्रोजन परमाणु मिलकर एक भारी हीलियम परमाणु का निर्माण करते हैं और इसमें ढेर सारी ऊर्जा उत्पन्न होती है। यहाँ पर ढेर सारी ऊर्जा किस लिए उत्पन्न हो पाती है? जब यहाँ पर दो हल्के परमाणु मिलकर इस भारी परमाणु का निर्माण कर रहे हैं, यहाँ पर योग हो रहा है, तो ये जो भारी परमाणु बना यानी कि हीलियम परमाणु बना, इसका जो द्रव्यमान है इन दोनों हाइड्रोजन परमाणु के द्रव्यमान के योग के बराबर होना चाहिए, पर वास्तव में इसका द्रव्यमान इन दोनों के द्रव्यमान के योग से कम होता है।
और यह द्रव्यमान का अंतर ही ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है और इस प्रक्रिया में लगभग 21.6 mega electron volt energy release होती है। पर यह प्रक्रिया नॉर्मल टेम्परेचर और प्रेशर में संभव नहीं है। जैसे कि हम यहाँ आम तौर पर देखें, जैसे हमारे वायुमंडल में भी ढेर सारा हाइड्रोजन उपस्थित है, पर ये हाइड्रोजन आपस में मिलकर हीलियम का निर्माण नहीं करते, क्योंकि यहाँ पर स्पेसिफिक टेम्परेचर और प्रेशर मौजूद नहीं है। इस अभिक्रिया के लिए मिलियन कोटि केल्विन टेम्परेचर और मिलियन कोटि पास्कल प्रेशर की आवश्यकता होती है, जो कि इस नॉर्मल स्थिति में संभव नहीं होता। और इस प्रकार हमने देखा कि चाहे वो नाभिकीय विखंडन हो, चाहे वो नाभिकीय संलयन हो, दोनों ही प्रक्रिया में ढेर सारी ऊर्जा उत्पन्न होती है और इस ऊर्जा का इस्तेमाल टरबाइन को घुमाकर विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए किया जाता है। बच्चों, इस पाठ में हमने ऊर्जा के विभिन्न स्रोतों के बारे में चर्चा की। हमने ऊर्जा के रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल सोर्सेस को जाना। तो बच्चों, जब भी भी हम आगे ऊर्जा की खपत करें तो इसे बड़े सावधानी से करें। इस तरह करें कि हम ऊर्जा को आगे तक चला सकें। जैसे कि हम पेट्रोल या डीजल को बचाना चाहते हैं, क्योंकि हम जानते हैं पेट्रोल और डीजल ये non renewable sources of energy हैं, एक बार ख़त्म हो जाने पर दोबारा प्राप्त नहीं किए जा सकते। तो कुछ दूरी तक यदि हमें चलना हो तो हम पैदल भी जा सकते हैं या फिर हम साइकिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जहाँ पर हमको ऊर्जा की ज़रूरत ना हो वहाँ पर ऊर्जा के इस्तेमाल को अवॉइड ही करना चाहिए, खासकर ये विद्युत ऊर्जा। हम देखते हैं कि हम अपने कमरे में फ़ैन, लाइट, टीवी सब चलता हुआ छोड़ देते हैं। अगर ये चल रहा है मतलब विद्युत ऊर्जा की खपत हो रही है। तो विद्युत ऊर्जा की खपत को बचाने के लिए जब इसकी ज़रूरत ना हो तो हमें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। यदि बच्चों हम घर में खाना बना रहे हैं तो हम खुले पतीले में ना बनाएं, क्योंकि यदि हम खुले पतीले में खाना बनाते हैं तो प्रेशर कम बन पाता है और ज़्यादा ईंधन की आवश्यकता होती है, यानी कि ज़्यादा ऊर्जा खत्म हो रही है। उसको बचाने के लिए जितना हो सके प्रेशर कुकर का इस्तेमाल करें या फिर पतीले को ढककर भोजन बनाएं। ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोतों का इस्तेमाल करना चाहिए, जैसे कि पवन ऊर्जा, वायु ऊर्जा, सोलर ऊर्जा। ग्रामीण क्षेत्रों में जहाँ पर कोयला और लकड़ी का इस्तेमाल किया जाता है, इन्हें बचाने के लिए जितना हो सके जैव गैस का इस्तेमाल करना चाहिए। और इस प्रकार बच्चों हम छोटी-छोटी बातों को ध्यान में रखकर ऊर्जा की खपत को कंट्रोल कर सकते हैं और भविष्य के लिए ऊर्जा बचा सकते हैं।